बेशक ही हर किसी में खामियां होती हैं, हर किसी से गलतियां होती हैं, लेकिन किसी के ऊपर आरोप लगाने से पहले खुद की तरफ दी हुई ये तीन उंगलियां देख लीजिए कि कहीं ऐसा ना हो कि आपके अंदर आप जिसके ऊपर बुराई उठा रहे हैं, सवाल उठा रहे हैं, उससे ज्यादा गलतियां आपने की हो, आपके अंदर और ज्यादा गलतियां हो। और ऐसा ही कुछ पूरा बोस परिवार का है। बोस परिवार अपने आप को एक महान परिवार बताता है, ऐसा बोलता है कि बहुत उसूलों का है, दुनिया भर के संस्कार, गुण वगैरह वगैरह। और यहाँ पे हमारे शुभू बोस जो कि अनिरुद्ध के परम पूज्य पिताश्री हैं, ये तो jhanak को ऐसी लड़की वैसी लड़की बोल रहे थे, लेकिन अब jhanak बताएगी कि मैं कैसी लड़की हूं और मैं आप लोगों के साथ क्या कर सकती हूं, क्योंकि मुझे पता चला है कि आप लोग यहां तक कैसे पहुंचे। यानी दोस्तों आज एक कॉल रिकॉर्डिंग से शुभू का खेल खत्म हो गया। कॉल रिकॉर्डिंग से यह पता चल गया है कि लालोन को गिरफ्तार कराने के लिए शुभू और लाल दोनों पुलिस स्टेशन आए थे और एक पुलिस वाले से मिलकर उन्होंने पहले से ही मैच फिक्सिंग कर लिया था। और बदौलत आज जब कॉल रिकॉर्डिंग का खुलासा हुआ तो आज jhanak ना वापस बताएगी शुभू को कि आप कैसे इंसान हैं और आप मेरे ऊपर उंगली उठा रहे हैं, आपका तो ये हक भी नहीं बनता। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर मैं वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर बात करें दोस्तों jhanak के आने वाले ट्रैक की, तो अब ना लालोन और अप्पू दीदी की शादी को रोकने के लिए जिस पुलिस को भेजने वाले थे हमारे शुभू और अभिलाष यानी लाल, दोनों ने भेज तो दिया। इनका प्लान एक हद तक काम कर गया था जहां पर पुलिस आई थी, लेकिन ऐन मौके पर अप्पू दीदी ने सारा खेल पलट दिया भाई, पूरा गेम पलट दिया। किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा कि अप्पू दीदी भी ऐसा कर सकती है, लेकिन आज अप्पू दीदी ने यह साबित कर दिया कि इस घर वाले में से किसी ना किसी की ये जो चाल है ना, उसे कामयाब नहीं होने देंगे। भले पुलिस आई है तो क्या हुआ, लेकिन शादी की सारी रस्में हो चुकी है और ऐन मौके पर सिंदूर भरना ही बचा है। और ऐसे में यदि शुभू ऊपर जाता है कमरे में और पुलिस वालों को बताता है कि हाँ अब आ जाओ, टाइम हो गया, लेकिन पुलिस थोड़ी सी देर हो जाती है। और आपको पता है कि दोस्तों इंडियन टेलीविजन सीरियल्स में और इंडियन बॉलीवुड मूवीज में पुलिस कभी टाइम पे नहीं पहुंचती है और असली में भी शायद बहुत बार पुलिस नहीं पहुंचती है। और ऐसा ही कुछ ना दोस्तों यहाँ पे भी हुआ। आज jhanak के सेट पर दोस्तों ऑलरेडी अप्पू और लालोन की शादी होने ही वाली थी, दोनों एक दूसरे से शादी करने ही वाले थे, लेकिन ऐन मौके पर पुलिस नहीं पहुंच पाती है और रस्में आधी आधी नहीं नाइन्टी परसेंट हो जाती है। अब देखो jhanak के सेट में ये जो नाइन्टी परसेंट शादी है, ट्वेंटी परसेंट शादी है, टेन परसेंट है, ये तो हमें अक्सर सुनने को मिलता है, जैसा अर्शी का अनिरुद्ध का शादी है वैसा, और ऐसा ही इनका भी हुआ। लेकिन दोस्तों ऐन मौके पर इस शादी को नाइन्टी नहीं बल्कि हंड्रेड परसेंट बनाने के लिए अप्पू ने क्या किया, पुलिस के सामने ही जाती है मंडप में और लेकर आती है सिंदूर को और लालोन को बोलती है कि तुम पहले मेरी मांग में सिंदूर भर दो, हम दोनों पहले पति पत्नी बनेंगे, उसके बाद ही आप पुलिस स्टेशन जाना, यानी तुम जाना। यानी कुल मिलाकर आज अप्पू दीदी ने सारा खेल पलट दिया। अरे जिस लालोन ने, जिस बोस परिवार ने सोचा था कि भाई लालोन की शादी नहीं करानी है, ये जो शुभू ने कि लालोन और अप्पू की शादी नहीं होनी चाहिए, आज उन्हीं के सामने पुलिस के रहते हुए भी ये शादी हो गई। और संयोग की बात देखिए, यही नहीं बल्कि लालोन को इंसाफ मिलेगा तब जब यहां से लालोन जाएगा। और दोस्तों आज ना एक बहुत गौर करने वाली बात है कि लालोन ने जब पुलिस आई थी, पुलिस आकर लालोन को गिरफ्तार करने की बात करती है तो लालोन सबसे पहले ना सवाल उठाता है शुभू के ऊपर।
वो जाता है और बोलता है कि सर आपने ऐसा क्यों किया, मुझे पता है कि आप इस शादी से खुश नहीं थे, आपको बदला लेना था वगैरह वगैरह, दुनिया भर की बातें बोलनी थी, इसीलिए आपने ऐसा किया ना। ये बोल करना लालोन सभी के सामने जाहिर कर देता है कि उसे पता है कि इस घर में किसने किया। लेकिन देखो दोस्तों, मैं ये नहीं मानता कि शुभू के तरफ से पूरी तरीके से कोई ढील है, कुछ गलतियां हुई है, लेकिन शुभू ने ऐन मौके पर मंडप में नहीं था वो और चले गया था ऊपर, और ये बात ना सभी ने गौर किया और शुभू ऊपर से आया था। यदि वो शादी से खुश है तो भाई सिंदूर की रस्म में, वरमाला के रस्म में, मंगलसूत्र की रस्म में उसे तो नीचे होना चाहिए ना, बल्कि नीचे नहीं था बल्कि सीढ़ियों से चढ़कर अपने कमरे में चला गया था। कुल मिलाकर उसी ने जाके पुलिस को फोन किया था, ये बात भी कल को साबित हो जाएगी। लेकिन इतना साबित करने की क्या जरूरत है जब हमारे खुद कमिश्नर साहब ने दिखा दिया सभी के सामने कॉल रिकॉर्डिंग को, और कॉल रिकॉर्डिंग के आते ही साथ पूरा खेल पलट गया। अरे जिस कॉल रिकॉर्डिंग में ये लिखा गया, ये दिखा जा रहा है कि ये सुनने, सुनने को मिल रहा है कि भाई हमारे शुभ और अभिलाष ने लालोन को ये बोला था कि उस लड़के को कड़ी से कड़ी सजा देना, वो लड़का कभी जिंदगी में दूसरी बार किसी बड़े रईस खानदान की तरफ देख ना पाए, शादी करने के बारे में ना सोचे। अरे वो क्या चाहता है कि हमारी लड़की को फंसाएगा, बस्ती का चोर, ये वो चक्का वो चक्का, सारी चीजें इन्होंने बोल के पहले से फिक्सिंग किया था और पुलिस के साथ जो टाई अप किया था, ये सारी बातें सामने आ चुकी है। यानी दोस्तों अब लालोन को इंसाफ मिल चुका है। लेकिन सवाल ये है कि भाई ये जो jhanak के ऊपर सवाल उठा रहे थे, भाई शुभ तुम पहले अपना शुभ खुद से तो कुछ वो कर लो भाई, ये क्या बोलते अपना किरदार धो लो, साफ कर लो, गंगा में स्नान कर लो, लेकिन तुम्हें ऐसा कुछ नहीं करना है। तुम आ गए हो और आके हमारे ही jhanak के ऊपर सवाल उठा रहे हो। अरे तुम्हें पता भी है कि jhanak की जिंदगी में क्या कुछ हुआ है, तुम्हें पता है कि jhanak ने क्या कुछ देखा है, मुंबई में जाने के बाद उसके साथ क्या क्या हुआ है, सर्वाइवर करना पड़ा उसे, दुनिया भर की बातें हुई हैं, तुम्हें कुछ नहीं पता। लेकिन तुम तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ भाई jhanak को गलत ठहराने का मौका ढूंढ रहे थे। अब jhanak ना वापस बताएगी और jhanak बोलेगी कि क्या सर जी आप तो बड़े बड़ी बातें कर रहे थे, आप तो बहुत महान बन रहे थे, बहुत अच्छाई भरी थी आपके अंदर, कूट कूट के दुनिया भर के उसूल दे रहे थे, ऐसी लड़की वैसी लड़की। अरे आपने खुद एक लड़की की जिंदगी बर्बाद करने के लिए ऐसा रास्ता अपनाया, आपको शादी पसंद नहीं थी तो बोल देते, ये धोखा करने वाली कौन सी बात थी, ये तो धोखा ही हुआ ना। अरे अपने बड़े भाई के साथ मिलकर शादी में दुनिया भर की बातें कर रहे थे, अनिरुद्ध भी आपके ऊपर प्राउड कर रहा था, और अब अनिरुद्ध को भी पता चलेगा, अब अनिरुद्ध भी सोचेगा कि भाई चलो भाई मेरे पिता का असली रंग मुझे दिख तो गया वक्त रहते हुए, चलो कुछ भी हुआ, इन्होंने शादी रोकने की कोशिश की, शादी तो नहीं रुका, कम से कम चलो शादी हो गई, यही बहुत बड़ी बात है। और शादी करने के बाद अब अप्पू और लालोन के बीच में शुभू वगैरह कोई नहीं आ सकता। और शुभू के पर तो ये जो खुलासा हुआ है ना दोस्तों, इससे ना कहानी में बहुत सारे बदलाव आएंगे। एक तो देखो दोस्तों तीन बड़े बदलाव आएंगे और वो बड़े बदलाव होंगे। सबसे पहला तो अनिरुद्ध का अपने पिता के खिलाफ थोड़ा सा मन हट जाना और इस परिवार के खिलाफ मन हटकर पहले ही उसने एक बात बोल दी है कि हाँ अर्शी की माँ यानी सृष्टि जी, आप तो इस घर से रिश्ता रखना नहीं चाहती हैं तो आप इस घर को छोड़कर जा सकती है। ये सारी बातें भी बोला था अनिरुद्ध ने। यानी कुल मिलाकर जब बोस परिवार से, अपने परिवार से अनिरुद्ध धीरे धीरे कटेगा ना, तो यकीन मानिए उसका जो पलड़ा एक तरफ से कटेगा वो दूसरी तरफ झुकेगा jhanak की तरफ।
jhanak की तरफ धीरे धीरे आएगा। और यदि वो jhanak के पास आता है, jhanak से बातें करता है, jhanak के साथ मिलना जुलना होगा, तो बेशक ही दोस्तों अनिरुद्ध और jhanak के लिए ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ हो सकती है। और पूरे बोस फैमिली की वाट लगाने के लिए jhanak के पास बहुत सारे पॉइंट्स है। पहला तो ये कि बाप तो निकला ठरकी, बाप तो निकला फर्जी, उसने पूरे समाज को चुतिया बनाया, बेवकूफ़ बनाया। और इतना ही तो दोस्तों, बल्कि इसने तो ये भी कह दिया है कि भाई ये, मतलब ये वाली बात नहीं, मर्डर की बात भी आएगी दोस्तों, लालोन के पिता के साथ जो हुआ था वो सारी बातें भी निकल कर आएंगी और तब शुभू का भांडाफोड़ तो हो गई। लेकिन बाप भी वैसा निकला, बेटा भी वैसा निकला, बेटा भी भाई आ, यकीन कर ही नहीं रहा है, jhanak की बातों को स्वीकार नहीं कर रहा, jhanak के बच्चे की जिम्मेदारी नहीं ले रहा है। यानी कुल मिला के दोस्तों अनिरुद्ध और हमारे साहब शुभू साहब दोनों बाप बेटे एक जैसे निकले, ये बात पे मोहर लगा दी हमारी jhanak ने। यानी अब jhanak इस बोस फैमिली की नींव को खराब करेगी। बेशक ही सभी ने बोला था कि ना jhanak की फैमिली, jhanak को की फैमिली को खराब करने आई है, बदनाम करने आई है। नहीं, आप लोग खुद से बदनाम हो, आप लोगों को और बदनाम करने आई है। बस ये सीधा और साफ आपके लिए सुटेबल होगा। तो दोस्तों यानी ये था jhanak के लिए जुड़ा हुआ एक और बड़ा अपडेट, जहां पे मैं उम्मीद करूंगा आप लोग को मेरी वीडियो थोड़ी बहुत अच्छी लगे। थोड़ा सा दोस्तों तबीयत डाउन होने के कारण मैं एनर्जेटिक आज रिपोर्ट नहीं दे पा रहा हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आपको अपडेट देता रहूं किसी भी हालत में। दोस्तों मैं मिलूंगा आपके साथ एक और jhanak के नए अपडेट में, तब तक मेरे साथ जुड़े रहें, देखते रहें jhanak को स्टार प्लस पर और any time Disney plus Hotstar पर, और पाते रहे दोस्तों इसके सारे अपडेट्स को Times Of Media पर। बाय बाय, टेक केयर और जय हिंद, जय भारत।